जय हिंद दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 23 अप्रैल 2023 और 23 अप्रैल 2023 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ मिल जाएगा। और इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का एक प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है जी ट्वेंटी, ठीक है, जी ट्वेंटी देशों के कलाकारों की अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी के लिए बिहार के किस संस्था का चयन किया गया है? तो दोस्तों जी ट्वेंटी के कलाकारों के अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी के लिए बिहार के बिहार म्यूजियम का चयन किया गया है जो कि पटना में है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और यह प्रदर्शनी जो दोस्तों 7 अगस्त से टुगेदर we art नाम से लगाई जाएगी, ठीक है, इसलिए यहाँ पे इसको हाईलाइट कर दिए हैं। और यह प्रदर्शनी 7 अक्टूबर तक आयोजित की जाएगी। और इसके बाद दोस्तों संबंधित देशों के सरकारों द्वारा चुने गए कलाकारों की अभिव्यक्ति, पेंटिंग, ग्राफिक्स, नक्काशी, फोटोग्राफी, फिल्म और वीडियो को प्रदर्शित किया जाएगा। चयनित कलाकार 8 और 9 अगस्त को आयोजित संगोष्ठी वन वर्ल्ड वन फैमिली का हिस्सा होंगे। कलाकारों के लिए दो विश्व विरासत स्थल गया और राजगीर की यात्रा का भी प्रावधान किया गया है। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय स्तर का यह न्यूज है, बिहार से जुड़ा हुआ, बहुत ही वीवीआई है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न में है दोस्तों, हाल ही में आई एक पुस्तक मानवी एक संघर्ष गाथा का विमोचन राज्यपाल जो है राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा किया गया है। तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो मानवी एक संघर्ष गाथा जो है पुस्तक, इसके लेखक है doctor Vandana Vijay Lakshmi. A option इसका सही हो गया। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध reality show Shark Tank India में बिहार के कितने एंटरप्रेन्योर को चुना गया है? तो 7 का चयन किया गया था, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। बिहार के 7 एंटरप्रेन्योर में 4 को ऑफर मिला और दोस्तों 3 ने इन्वेस्टमेंट ली। और दोस्तों एक को जो है पहले रिजेक्ट कर दिया था, रिजेक्ट कर दिया गया था, फिर बाद में उसको सेलेक्ट कर लिया गया। तो दोस्तों कौन-कौन सा वो एंटरप्रेन्योर है, चलिए एक नज़र डालते हैं। तो दरभंगा जिले के ननद भाभी की अचार को 85 लाख रुपया का इन्वेस्टमेंट मिला है और इन्हीं को पहले रिजेक्ट कर दिया गया था, बाद में फिर इनको सेलेक्ट किया गया। इसके बाद भागलपुर के भाई बहन ने फल सब्जी को सड़ने से बचाने के लिए सब्जी कोठी बनाई थी। गया के देवांशु ने सेप्टिक टैंक में बिना घुसे उसकी सफाई के लिए रोबोट बनाया था, ठीक है।
और दोस्तों, पटना की ज्योति भारद्वाज ने चीनी की अधिक मात्रा से बचाव के लिए आयुर्वेदिक चाय और अन्य तरह के ड्रिंक बनाए हैं। गोपालगंज के सुरभि संजना ने लोगों तक आसानी से तरह तरह की पुस्तक यानी किताबें पहुंचाने के लिए chapter one online book store और the big book box monthly subscription शुरू किया है। मधुबनी जिला के सचिन कुमार और ऋचा कुमारी ने अनहेल्दी ड्रिंक की जगह प्रोटीन से भरे सत्तू को हेल्दी ड्रिंक के रूप में जीवन में शामिल करने का प्रयास किया है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, the art of hair in India प्रदर्शनी का आयोजन बिहार में कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों, यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बिहार में इस तरह का जो एग्जीबिशन है, जो प्रदर्शनी है, वो पहली बार किया जा रहा है और इसका नाम है the art of hair in India. ठीक है, तो इसका भी आयोजन बिहार म्यूजियम पटना में किया जाएगा। बी ऑप्शन सही हो गया। और इसका आयोजन 2 मई 2023 को पटना के बिहार संग्रहालय में किया जाएगा। इसमें मौर्य कला से लेकर मुगल कला की महिलाओं का सौंदर्य बोध का प्रदर्शन किया जाएगा। बिहार में पहली बार इस प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पूर्व मध्य रेलवे के अधिक राजस्व देने वाले टॉप 40 यानी टॉप 40 स्टेशनों में प्रथम स्थान पे कौन सा स्टेशन आया है? तो पटना जंक्शन आया है प्रथम स्थान पे, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 तक पूर्व मध्य रेलवे को जितने भी रेवेन्यू जनरेट हुए हैं और उसी के अनुसार इसका रैंकिंग बनाया गया है। और इस रैंकिंग में प्रथम स्थान पे पटना जंक्शन, दूसरा स्थान पे मुजफ्फरपुर जंक्शन, तीसरा स्थान पे दानापुर जंक्शन और चौथा स्थान पे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन है। इस रैंकिंग में सबसे निचले स्थान पे पारसनाथ स्टेशन है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों, अगला प्रश्न जो है यह आर्थिक सर्वेक्षण से लिया गया है। तो आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021-22 में प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद के लिहाज से 38 जिलों की रैंकिंग में तीन सबसे समृद्ध जिला का सही क्रम कौन सा है? अर्थात तीन सबसे समृद्ध जिला, सबसे पैसे वाला जिला कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो गया सी, ठीक है, पटना, बेगूसराय, मुंगेर जो है बिहार का टॉप थ्री रिच डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। अब सबसे अमीर जिला का नाम आया है तो सबसे गरीब जिला के बारे में भी जानते हैं। तो बिहार के तीन सबसे गरीब जिला जो हैं उसमें नाम आता है शिवहर, अररिया और सीतामढ़ी का, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों बिहार बजट से लिया गया है। तो बिहार बजट 2023-24 के अनुसार राज्य के अपने राजस्व के अंतर्गत किस तरह के कर से राज्य को सर्वाधिक राजस्व प्राप्त होता है? तो इसका सही उत्तर ए है, वाणिज्य कर से। ए ऑप्शन इसका सही हो गया।
बिहार बजट 2023-24 के अनुसार राज्य के अपने कर राजस्व इस प्रकार हैं। तो राज्य को जो प्राप्त होगा वाणिज्य कर से उनचालीस हज़ार पाँच सौ पचास करोड़ रुपया प्राप्त होगा। स्टाम्प एवं निबंधन शुल्क से तिरसठ सौ करोड़ रुपया प्राप्त होगा। परिवहन कर से तैंतीस सौ करोड़ रुपया प्राप्त होगा और भू राजस्व कर से 550 करोड़ रुपया प्राप्त होगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो राज्य सरकार का कुल अपना रा, राजस्व जो होगा, अपने राज्य से जो प्राप्त राजस्व होगा वह उनचास हज़ार सात सौ करोड़ होगा। यानी इस टोटल को जोड़िएगा तो आपका उनचास हज़ार सात सौ करोड़ आएगा। तो ये था आज का CURRENT AFFAIRS। चलते हैं रिवीजन के तरफ। तो रिवीजन का प्रश्न था, हाल ही में बिहार के किस खिलाड़ी ने ब्राजील में आयोजित वर्ल्ड पैरा बैडमिंटन में दो स्वर्ण पदक जीता है? तो ए ऑप्शन सही हो गया, प्रमोद भगत। ठीक है, बहुत सारे लोगों ने सही उत्तर दिया है। ठीक है, उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप कमेंट बॉक्स में सही उत्तर जरूर दीजिए। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रही व्यवहारगिरी पहाड़ी बिहार में कहाँ स्थित है? ठीक है, तो इसका उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही HAMARA BIHAR चैनल को अन्य सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, Facebook हो गया, TWITTER हो गया, या आप हमें मेल भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी फिर एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय बिहार।